सो power electronics कैसे एग्जिस्टेंस में आया उसको समझने से पहले हमें दो इंजीनियरिंग समझना बहुत जरूरी है। पहली इंजीनियरिंग क्या है, पावर इंजीनियरिंग, और सेकंड इंजीनियरिंग कौन सी है, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग। इन दोनों इंजीनियरिंग के बारे में थोड़ा सा हम लोग डिस्कस करते हैं, उसके बाद आगे की कहानी स्टार्ट करते हैं। ठीक है, अब देखिए यहां पे अगर मैं बात करूं कि पावर इंजीनियरिंग है क्या, तो हम ये बोल सकते हैं it deals with it power engineering क्या है, it deals with it deals with it deals with high power application, high power, high voltage या हाई करंट बोल सकते हैं, जिससे कि क्या होगा, हाई पावर होगा। It deals it deals with high power application या हाई पावर होता है। इसमें हम ये बोल सकते हैं कि वोल्टेज भी ज्यादा होता है और करंट भी ज्यादा होता है, जिसकी वजह से अल्टीमेटली आपका जो पावर है वो ज्यादा होगा। पावर कितना ज्यादा होगा, तकरीबन तकरीबन मेगावाट रेंज में। कितना रेंज होगा इसका, मेगावाट रेंज, मेगावाट, मेगावाट मतलब कि ten to the power six watt, ten to the power six watt, इतनी रेंज का पावर फ्लो होगा पावर इंजीनियरिंग में। ठीक है, समझते जाइएगा, धीरे धीरे मैं सब कुछ समझाता हूं। इसका मतलब है कि अगर मैं एक एग्जांपल की बात करूं यहां पे, तो ये है हमारा सोर्स, थोड़ी देर के लिए सोर्स है, और यहां पर ये हमारा लोड है, ये ट्रांसमिशन लाइन और ये लोड है। एक तरह का एग्जांपल ही पावर सिस्टम एक इटसेल्फ एन एग्जांपल। ठीक है, तो जब सोर्स से लोड तक का, सोर्स से लोड तक का अगर पावर फ्लो होगा तो उसमें जो पावर है वो आपका फ्लो होगा मेगावाट रेंज में, वो फ्लो होगा मेगावाट रेंज में। इस तरीके से हम बोल सकते हैं। ठीक है, अब समझते हैं यहां पर इलेक्ट्रॉनिक्स में क्या है। इलेक्ट्रॉनिक्स की अगर बात करूं तो ये deals with low power application, low power, low power कितना लो पावर, उसकी रेंज भी बता देते हैं। लो पावर मतलब कि मिली वाट, हो सकता है माइक्रोवाट भी हो, बट मिली वाट तक तो रहेगा ही रहेगा। मिली वाट कितना, ten to the power minus three watt. समझ रहे हो अंतर दोनों में, दोनों में अंतर समझ रहे हो? तो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग को हम लोग कई बार सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं कई बार हम लोग, सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक्स, याद रखिएगा नाम है ना, सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक्स। जो जितने भी एनालॉग वगैरह में जितने भी डिवाइसेस पढ़ते हैं वो सारे के सारे सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस है, सारे के सारे क्या है वो सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस है, जिसका पावर वगैरह क्या है कम रहता है। तो इसका मतलब क्या है कि यहां पर, यहां पर जो भी सिग्नल जाएगा, अब हम लोग यहां पे अगर बात करें सिग्नल की, तो सोर्स से लगा के लोड तक, सोर्स से लगा के लोड तक का जो सिग्नल जाएगा, वो जो पावर है, सिग्नल का जो पावर रहेगा, सिग्नल का जो पावर रहेगा वो क्या रहेगा, मिली वॉट में रहेगा। सिग्नल का जो पावर रहेगा वो क्या रहेगा, मिली वॉट में रहेगा। इतना समझ में आया? ठीक है, नहीं आया तो एक एग्जाम्पल बताता हूं मैं आपको थोड़ी देर के लिए। फर्ज करिए डेली मर्रा की जिंदगी में एग्जाम्पल होता है हमारा। सपोज करिए कई बार आपने एसी खरीदने गए होंगे दुकानों पे, बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं सर एसी कहाँ आज तक तो पंखे में ही पढ़ाई कर रहे हैं, अभी जॉब लगेगा तब एसी लेंगे। ठीक है, कोई बात नहीं। आपने रेफ्रिजरेटर लेने गए होंगे कभी, कभी किसी शॉप पे, वो भी नहीं गए तो कोई दिक्कत नहीं है। आपने एडवर्टीजमेंट तो कम से कम देखा होगा, एडवर्टीजमेंट तो देखा ही होगा सबने, ठीक है। तो देखिए अगर नहीं देखा हो तो कर लेना, YouTube पे एडवर्टीजमेंट देख लेना। कई बार हम लोग रेफ्रिजरेटर या एसी खरीदने जाते हैं, तब क्या होता है, जो सेल्समैन होता है वहां पे, जो सेल्स पर्सन होता है, जो हमें बेचने की कोशिश करता है अपने टारगेट पूरे करने के लिए, वो क्या करता है, बहुत तारीफ करता है उस प्रोडक्ट की। बट उस तारीफ में एक बात में सबसे ज्यादा फोकस होता है। अगर मैं रेफ्रिजरेटर या फिर एसी खरीद रहा हूं तो उसका जब वो सेल कर रहा है, उसकी जब तारीफ कर रहा है वो रेफ्रिजरेटर या एसी की, तो उसमें एक बात बहुत ज्यादा रिपीट करता है वो इफिशियंसी के ऊपर। इफिशियंसी का मतलब है वो बिजली के बिल की चिंता काफी करता है। वो बार-बार बोलता है सर मैम जो भी आप लेने जाएंगे कि इससे, इस रेफ्रिजरेटर को लीजिए आप, ये 3 स्टार 4 स्टार 5 स्टार रेटिंग का है, है ना, फलाना फलाना 3 स्टार भी होते, 4 स्टार भी होते, 5 स्टार भी होते। तो अलग-अलग रेटिंग गिवन होती है एजेंसी के थ्रू, तो वो रेटिंग से ये पता लगता है ये कितना इफिशियंट है। इफिशियंट का मतलब है कि उसमें लॉसेस कम होंगे, मतलब कि वो इलेक्ट्रिसिटी का कंजप्शन क्या होगा, कम से कम करेगा। इसका मतलब है कि जब भी वो हाई पावर एप्लीकेशन की बात, क्योंकि रेफ्रिजरेटर या जो आपका एसी वगैरह है वो कहीं ना कहीं हाई पावर में ही आते हैं। हाँ, अब ये बात नहीं है कि वो मेगावाट रेंज में आते हैं, बट किलोवाट रेंज में तो आते ही आते हैं। ये बोल सकते हैं हम लोग कि किलोवाट भी क्या है, इसके कंपेरिजन में तो किलोवाट भी क्या है, ज्यादा ही है। तो किलोवाट मेगावाट, तो वो भी जो मैं एग्जांपल बता रहा हूँ रेफ्रिजरेटर या एसी का, तो वो भी क्या है आपके पावर इंजीनियरिंग के एग्जाम्पल है। तो वहां पे सबसे ज्यादा फोकस किस बात पे होता है, उसका इफिशियंसी पे सबसे ज्यादा फोकस होता है। सबसे ज्यादा फोकस किस पे होता है, इफिशियंसी पे। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि अगर आपको बोला जाए कि यहां से यहां तक जब पावर जा रहा है सोर्स से लोड तक, तो आपका अगर एफिशिएंसी कम रहेगा तो बहुत ही ज्यादा, सपोज करिए अगर एफिशिएंसी मात्र 50% हो गया, 50% एफिशिएंसी हो गया, इसका मतलब है 50% लॉस हो गया। अब 50% लॉस मान लीजिए 1000 मेगावाट है, उसका 50% मतलब 500 मेगावाट तो लॉस में चले जाएगा। क्या इतना लॉस हम लोग बियर कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। इसीलिए हमारी जो कोशिश होती है, हमारी जो कोशिश होती है कि जब भी यहां पर सोर्स से लोड तक, सोर्स से लोड तक जब, अ, पावर ट्रांसफर हो, तब आपका जो एफिशिएंसी होना चाहिए वो मैक्सिमम होना चाहिए। मतलब हम लोग एफिशिएंसी ज्यादा से ज्यादा होना चाहिए। मतलब कि पावर इंजीनियरिंग में हमारा मोटिव इस बात पे होता है कि सोर्स से लोड तक जब पावर फ्लो हो रहा है तो हाई एफिशिएंट पावर होना चाहिए। इसीलिए पावर सिस्टम में कई बार हम लोग जनरेटिंग स्टेशन से लगा के लोड तक जब पावर करते हैं तो हाई वोल्टेज प्रीफर करते हैं, हाई वोल्टेज पे ट्रांसफर करते हैं, जिसकी वजह से हमारा पावर फ्लो इकोनॉमिकल रहता है। ठीक है, समझ में आया? तो हमारा मेन कंसर्न क्या है पावर इंजीनियरिंग में, जो हमारा मेन कंसर्न है वो क्या है आपका एफिशिएंसी। मेन कंसर्न क्या है हमारा यहाँ पे, एफिशिएंसी। तो efficiency is the main concern in power engineering.
समझ में आया? तो रेफ्रिजरेटर एसी लेने जाओ three star four star five star, तो ज्यादातर जो सेल्स होता है ना, सेल्स डिपार्टमेंट होता है, वो इस बात पर बहुत ज्यादा फोकस करता है कि आपका इलेक्ट्रिसिटी कम से कम आए, ठीक है। सिमिलरली अगर इधर की बात करें हम लोग, इधर की बात करें तो एक एग्जांपल इसके लिए भी लेना पड़ेगा। सपोज करिए आप लेने गए अपना मोबाइल, एक कहीं ना कहीं आप म्यूजिक सिस्टम लेने गए, ठीक है, एक छोटा सा म्यूजिक सिस्टम लेने गए। और वो म्यूजिक सिस्टम में क्या होगा कि आप ईयरफोन भी लगा सकते हैं, तो आपका जो, जो सेल्स पर्सन होगा वो कभी भी ये बोलता है क्या कि ये ले जाइए मैम, सर मैम ये ले जाइए, इससे इलेक्ट्रिसिटी बिल बहुत कम आएगा? नहीं, इलेक्ट्रिसिटी बिल की वहां पे कोई भी बात नहीं होती है। जबकि यहाँ रेफ्रिजरेटर और एसी लेने गए तो इलेक्ट्रिसिटी बिल की खूब बात हो रही थी कि आपका मीटर का बिल बहुत कम आएगा, बिजली का बिल बहुत कम आएगा, बहुत कम पड़ेगा, आप इतने पैसे बचा सकते हैं साल भर में इलेक्ट्रिसिटी से, ठीक है। बट इधर जब आप म्यूजिक सिस्टम लेने गए तब वहां एफिशिएंसी, लाइक मोबाइल भी लेने गए या म्यूजिक सिस्टम लेने गए तो वहां पर एफिशिएंसी की कोई भी बात नहीं कर रहा है। सबसे एग्जा-, अच्छा एग्जाम्पल मोबाइल का ले सकते हैं, क्योंकि आप मोबाइल तो सब लोग खरीदने गए होंगे अपना, है ना। तो मोबाइल लेने गए तब आप क्या दुकानदार ऐसा बोलता है आपको कि इससे बिजली का बिल कम आएगा? नहीं, क्योंकि उसे पता है कि वहां पे प्रायोरिटी इलेक्ट्रिसिटी बिल बचाना नहीं है, वहां प्रायोरिटी है कि आपको उसके जो फीचर है उससे संतुष्ट करना। फीचर कौन सा? कि आप ईयरफोन लगाएंगे तो जो गाने सुनाई देंगे ना वो बहुत ही अच्छा म्यूजिक आएगा, उसमें डिस्टॉर्शन लेस, उसमें जो भी म्यूजिक सुनाई देगा वो क्या रहेगा, डिस्टॉर्शन लेस। मतलब कि उसका जो भी आउटपुट होगा, जो भी आउटपुट होगा, आउटपुट कुछ भी हो सकता है। आप अगर ईयरफोन में गाने सुनना चाहते हो वो आउटपुट हो जाएगा, किसी से बात करना चाहते तो वो आउटपुट हो जाएगा। इसका मतलब जब आप बात कर रहे हैं तब भी आपको डिस्टॉर्शन नहीं होगा। सेल्स पर्सन इस बात पर सबसे ज्यादा फोकस करता है, गाने सुन रहे होंगे तब भी डिस्टॉर्शन नहीं होगा। इसका मतलब है कि इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में हमारा फोकस किस बात पे होता है कि जब यहां से यहां तक सिग्नल ट्रांसफर हो रहा है, यहां से यहां तक जब सिग्नल ट्रांसफर हो रहा है, तब सोर्स से लगा के लोड तक जब आपका सिग्नल ट्रांसफर हो रहा है तो वो क्या होना चाहिए, it should be distortionless, distortion, distortionless, it should be distortionless, ठीक है। तो यहां पर मेजर कंसर्न क्या है, डिस्टॉर। और ये चीज तो आपने पढ़ी हुई है एक जगह पे, कहां पे, नेटवर्क थ्योरी में मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम के टाइम पे भी पढ़ी होगी, वहां पे भी मैंने ये वाली चीज एक्सप्लेन करी है, ठीक है। तो वहां पर आपने पढ़ा है कि अगर हमें मैक्सिमम पावर ट्रांसफर करना है, मैक्सिमम पावर ट्रांसफर करना है सोर्स से लगाकर लोड तक, तो आपकी जो एफिशिएंसी होती है वो मात्र 50% रह जाती है। और 50% एफिशिएंसी का मतलब क्या है, 50% एफिशिएंसी का मतलब है कि 50% लॉस में चले गया। मतलब एक एग्जांपल लूं मैं अगर कि यहां पर जो पावर लेवल है अगर वो 1 मिली वॉट है, 1 मिली वॉट है, 1 मिली वॉट है अगर पावर लेवल, और 50% अगर लॉस में चले गया तो लॉस कितना हुआ, लॉस हुआ आपका, लॉस हुआ one by two milli watt loss में चले गया, आधा मिली वॉट लॉस में चले गया। अरे आधे मिली वॉट से तो हमारा पंखे का पंखड़ी यूं भी नहीं करता है। समझ में आया इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में क्या डिफरेंस है? तो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में जब सोर्स से लगाकर लोड तक जब सिग्नल जा रहा है तो किस बात पे हमारा सबसे ज्यादा फोकस होता है? डिस्टॉर्शन लेस। आपका जो भी सिग्नल है, सिग्नल शुड बी डिस्टॉर्शन लेस। यहाँ इफिशियंसी चलेगा, अरे बार बार हमारा बिजली का बिल ज्यादा नहीं आएगा क्योंकि पावर लेवल ही लो पावर है। यहाँ पे पावर क्या है, बहुत कम है, it is a low power application. इस वजह से यहां पर जो मेजर कंसर्न है वो आपका क्या है, distortion less is the major concern. Distortion थोड़ा सा हाईलाइट कलर कर देते हैं इस पे, तो ये है आपका डिस्टॉर्शन लेस मेजर कंसर्न है इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में। और पावर इंजीनियरिंग में क्या है सबसे बड़ा concern, efficiency. Efficiency should be high, क्योंकि यहां पर लॉसेस से बहुत डर लगता है, क्योंकि लॉसेस आधा पचास परसेंट अगर इफिशियंसी कर देंगे ना तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि मेगावाट है ten to power six, ten to power minus three, तो यहां पे चलेगा। तो ये बात समझ में आ गई आपको, दो एग्जाम्पल दिए। अब जब भी कभी रेफ्रिजरेटर या एसी खरीदने जाओ तो ये दिमाग में एग्जाम्पल ध्यान रखना है ना, एग्जाम्पल से इसलिए पढ़ाऊंगा, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स पूरा ऐसे मजेदार तरीके से पढ़ाऊंगा मैं आपको ताकि दिमाग में फिट बैठ जाए। चलिए, तो पावर इंजीनियरिंग की एक अलग स्पेशलिटी है और यहां पर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की अपनी कुछ अलग स्पेशलिटी है। अब इन दोनों के कॉम्बिनेशन से हम बनाएंगे, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से हम लोग क्या बनाएंगे, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का सब्जेक्ट। इन दोनों के कॉम्बिनेशन से हम लोग बनाएंगे। इसमें पावर इंजीनियरिंग का पावर और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग का या सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक्स का इलेक्ट्रॉनिक्स। तो हम लोग क्या करेंगे कि यहां पर जो लो पावर हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स एप्लीकेशन है उनको कहां पे यूज करेंगे, हाई पावर पे ले जाएंगे। मतलब इस इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में जो लो पावर डिवाइसेस है उनको हाई पावर पे हम लोग ले जाएंगे, जिससे क्या बनेगा, जिससे बनेगा इन दोनों के मैचिंग से, इन दोनों के मैचिंग से बनेगा हमारा पावर इलेक्ट्रॉनिक्स। क्या बनेगा, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स। पावर इलेक्ट्रॉनिक्स मतलब कुछ चीजें, मतलब हम चाहते हैं कि ऐसा एक एफिशिएंट सिस्टम बनाए, एक ऐसा हाईली एफिशिएंट सिस्टम बनाए जिसमें जो सिग्नल भी जा रहा है वो डिस्टॉर्शन लेस जाए। समझ में आ रहा है मजेदार तरीके से? पहली बार मैं भी खुद ही इतने अच्छे से बोल रहा हूं ये चीज, ठीक है। मतलब हम लोग एक ऐसा सिस्टम, ऐसा सिस्टम बनाना चाहते हैं जिसमें आपका जो पावर फ्लो वो हाई एफिशिएंसी हो उस पावर की, और साथ में डिस्टॉर्शन लेस भी हो। मतलब हमें एफिशिएंसी भी हाई चाहिए और डिस्टॉर्शन लेस भी, मतलब डिस्टॉर्शन भी लेस चाहिए, मतलब it should be distortion less. तो ये इन दोनों की एक क्वालिटी इससे उठा ली, एक क्वालिटी इससे उठा ली, और दोनों से क्या बना दिया, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स सब्जेक्ट बना दिया, ठीक है। अब चलते हैं पावर इलेक्ट्रॉनिक्स की डेफिनेशन पे और आगे की बात करते हैं कि सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक्स और इसमें क्या होता है। जो भी हम लोग जीनर डायोड, वेरिटर, वेरेक्टर डायोड ये सब पढ़ते हैं ना, सब लो पावर एप्लीकेशंस में आते हैं। एक सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक्स लिख देता हूं मैं, सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक्स, एनालॉग को हम लोग सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक्स भी बोलते हैं, मतलब electronics engineer signal electro signal devices या सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक्स।
सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक्स एक होता है पावर इलेक्ट्रॉनिक्स और होता है सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक्स। सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक्स मतलब कि लो पावर और पावर इलेक्ट्रॉनिक्स मतलब कि high power with high efficiency with distortion less signal. समझ में आया? तो चलिए डेफिनेशन पे बात करते हैं। सो चलिए गाइस देखते हैं। बात तो मैंने समझा दी है, ठीक है, देखने वाली बात कुछ है नहीं, बात मैंने समझा दी कि पावर इलेक्ट्रॉनिक्स किससे बोलते हैं। बस थोड़ा सा इंप्रेशन झाड़ना हो वाइवा में, है ना, जो हमारा जो एक्सटर्नल होता है उसमें वाइवा होता है ना कॉलेज में, तो उसमें थोड़ा इंप्रेशन झाड़ना हो या कहीं किसी इंटरव्यू के लिए कुछ डेफिनेशन की जरूरत पड़ती है, तो डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ इंटरव्यू में इतना टाइम नहीं मिलता है कि हर चीज को हम एग्जाम्पल लेके समझा सकें, पता चले इतना टाइम ही नहीं दिया इंटरव्यूअर ने, तो हमें कुछ डेफिनेशंस पता होनी चाहिए, ठीक है। तो जो मैंने बात इतनी लंबी चौड़ी समझाई है उनको संक्षिप्त में मैंने लिख दिया है। राइटिंग आई थिंक इतना खराब नहीं है, धीरे धीरे मैं कोशिश करूंगा राइटिंग सुधारने का, ठीक है। आई थिंक आपको दिख रहा होगा, फिर भी मैं जूम कर देता हूं, फिर भी मैं आपके लिए जूम कर देता हूं, अरे मिट गया, जूम कर देता हूं ताकि आपको और अच्छे से नजर आ रहा होगा। तो पहला डेफिनेशन है power electronics is a subject, power electronics is a subject that concern the application of electronic principles in power engineering. सिर्फ ये लाइन इंपॉर्टेंट है, application of electronics principle in power in power engineering. जो इलेक्ट्रॉनिक्स के जितने भी प्रिंसिपल्स हैं उनको हम लोग पावर पे, पावर इंजीनियरिंग में, मतलब कि जो लो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस है उनको हाई पावर पे ले जाएंगे, और साथ में क्या होनी चाहिए, टू इंप्रूव, क्यों ले जा रहे हैं, to improve efficiency of the system. तो पहली एक डेफिनेशन पावर इलेक्ट्रॉनिक्स की ये समझ लीजिए। सेकंड डेफिनेशन ये आप समझिए, it deals with control and conversion of, सारे के सारी चीजें जो तीनों पॉइंट है ना वो बात एक ही बोल रहा है अलग अलग तरीके से। It deals with control and conversion of high power application, high power application with high efficiency, ये भी बात वही बोल रहे हैं। थर्ड वाला है पावर सेमीकंडक्टर डिवाइसेस। पावर देखिए नॉर्मल हम लोग क्या पढ़ते हैं, सेमीकंडक्टर डिवाइसेस, इस बार क्या लग गया है, power semiconductor devices should be capable to handle large magnitude of power. वही हाई पावर को लार्ज मैग्नीट्यूड ऑफ पावर बोल दिया विथ हाई एफिशिएंसी। सारी की सारी चीजें वही के वही, तीनों के तीनों पॉइंट एक जैसे हैं बट बोलने के तरीके अलग-अलग है। तो तीनों टाइप की डेफिनेशंस आप अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। तो ये आपको डेफिनेशन, अ, वीडियो को पॉज करके, है ना, पॉज करके लिख लीजिएगा, पॉज करके लिख लीजिएगा। तो ये तीनों के तीनों डेफिनेशन आपको इंटरव्यू वगैरह या फिर अच्छी जगह पे आप जाएंगे तो बात रखने के लिए अच्छे पॉइंट से। चलिए अब हम लोग समझते हैं पावर इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम को। पहले एक सिस्टम को समझते हैं, उसमें क्या इंपॉर्टेंट होता है, क्या रोल होता है। सिर्फ क्या डिवाइसेस अकेले कुछ कर पाएंगे क्या? नहीं, क्योंकि ये एप्लीकेशन है। मैं ऑलरेडी आपको अभी, अ, शुरुआत की एक मिनट से ही मैं क्या बोल रहा हूं, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स क्या है, एक एप्लीकेशन का काम करता है। तो वो देखते हैं कि वो एप्लीकेशन किसके साथ जुड़ा हुआ है, पहले पूरा सिस्टम एनालिसिस करते हैं, उसके बाद हम लोग सिलेबस पे जाएंगे।
तो चलिए आप देखते हैं पावर इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के बारे में, ठीक है। तो एक बड़ा सा मैंने ब्लॉक डायग्राम यहाँ पे बना रखा है, आपको अच्छे से दिखिए इसलिए टेक्स्ट में लिख दिया है सब कुछ, ठीक है। अभी मैं समझाता हूँ इसको वन बाय वन के है क्या असल में। सपोज करिए ये हमारा असल में है लोड, इसको हमें कहीं ना कहीं चलाना है, इसको लोड को चलाना है। लोड कुछ भी हो सकता है, आपका इंडक्शन मोटर भी हो सकता है, डीसी मोटर भी हो सकता है, कुछ भी एप्लीकेशन, चाहे आप पानी गर्म कर रहे हैं, कोई भी एक एप्लीकेशन है, कोई लोड है आपका, ठीक है, वो लगा हुआ, उसको चलाना है हमें। तो आपके घर में क्या-क्या लोड होते हैं? आपका टेलीविजन लोड है, आपका जो रेफ्रिजरेटर वो लोड है, सारा जो जितना भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट नजर आ रहा है वो सबका सब लोड है। अब समझ में आ गया लोड क्या है, है ना। बाकी मैं एग्जांपल से भी समझाऊंगा, टेंशन मत लो। तब ये लोड पे हमें क्या करना है, सप्लाई देना है। बट इस पे हम लोग डायरेक्ट, ये हमारा सप्लाई है, ये सोर्स है असल में, ये क्या है हमारा सोर्स। तो ये सोर्स डायरेक्टली हम लोग लोड को नहीं देते हैं, नहीं देंगे। क्यों नहीं देंगे बताता हूं आपको कि यहां पे सोर्स क्या हो सकता है, इनपुट क्या हो सकता है, वोल्टेज हो सकता है, करंट हो सकता है और फ्रीक्वेंसी। वोल्टेज, करंट और फ्रीक्वेंसी, ये हमारे क्या हो सकते हैं, इनपुट हो सकते हैं। और ये जो इनपुट है वो power electronics, not power converter circuit से, not power electronics, power converter circuit से होके निकलेंगे। और ये पावर कन्वर्टर सर्किट से होके निकले तो यहां पे अगेन हमें वोल्टेज, करंट और फ्रीक्वेंसी मिले, वोल्टेज, करंट और फ्रीक्वेंसी मिले। अलग-अलग लेवल के हो सकते हैं, लाइक इसका नेचर एसी और डीसी दोनों हो सकता है, एसी भी हो सकता है और डीसी भी हो सकता है, दोनों ही नेचर पॉसिबल है यहाँ पे। सिमिलरली आउटपुट भी एसी और डीसी दोनों हो सकता है, इट कुड बी एसी और डीसी दोनों ही पॉसिबल है, ठीक है। तो हमें अगर मान लीजिए लोड को थोड़ी देर के एग्जांपल बोलूं कि लोड को मान लो 5 वोल्ट की जरूरत है और यहां पर अगर ये वोल्ट है एसी में है थोड़ी देर के लिए तो 230 वोल्ट है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पावर कन्वर्टर सर्किट क्या है, कन्वर्ट कर रहा है। जिस, जितना लोड की डिमांड है उसके अकॉर्डिंग पावर कन्वर्टर सर्किट जो इनपुट ले रहा है उसको कहीं ना कहीं कन्वर्ट कर दे रहा है according to the, according to the load demand. जितना लोड की डिमांड है उसको ध्यान में रखते हुए पावर कन्वर्टर सर्किट कर, करके आ रहा है वोल्टेज, करंट, फ्रीक्वेंसी, जिसकी भी जैसी जरूरत पड़े, जिसकी भी जैसी वोल्टेज की जरूरत पड़े तो सिर्फ वोल्टेज को कन्वर्ट करेगा, करंट की जरूरत पड़े करंट, करंट को करेगा, फ्रीक्वेंसी की जरूरत पड़ रही तो फ्रीक्वेंसी को करेगा। तो ये डीसी पे भी हो सकता है, एसी पे भी हो सकता है, ठीक है। तो जब ये पावर कन्वर्टर का जो इनपुट है वो सोर्स है, आउटपुट यहां पे आ चुका है। अब देखिए लोड को यहां पर वेरिएबल, अब ये वेरी हो रहा है, वेरिएबल वोल्टेज, वेरिएबल फ्रीक्वेंसी और वेरिएबल करंट, है ना, वेरिएबल वोल्टेज, करंट और फ्रीक्वेंसी लोड में जा रही है। लोड से फिर एक फीडबैक पाथ बना हुआ है, क्या बना हुआ है ये, feedback path, feedback path, feedback path बना हुआ है। और फीडबैक पाथ यहां पे क्या लगा हुआ है, कंट्रोल सर्किट लगा हुआ है। यहां पे क्या लगा हुआ है, कंट्रोल सर्किट। अब कंट्रोल सर्किट चेक करेगा कि जो लोड के पास वैल्यू गई है और असल में लोड को कितनी जरूरत थी, तो वो कहां पे रहेगा, रेफरेंस वैल्यू रहेगी। वो कौन सी रहेगी हमारी, रेफरेंस वैल्यू, रेफरेंस वैल्यू।
ठीक है, रेफरेंस वैल्यू ये डिजायर्ड वैल्यू है जितनी लोड को जरूरत थी, बट क्या लोड को मिली इतनी वैल्यू? नहीं मिली। तो फिर रेफरेंस वैल्यू और लोड में जितना आया है, इन, जो, अ, इधर पावर कन्वर्टर का जो आउटपुट है वो लोड के अंदर बन चले गया है। मान लीजिए, अभी मैं एग्जांपल समझाऊंगा ना तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो यहां पर रेफरेंस वैल्यू से चेक करेंगे कि लोड के अंदर जो क्वांटिटी आई है क्या वो सही है या नहीं है। अगर डिफरेंस है, अगर यहां पे जो क्वांटिटी आई है और जो रेफरेंस वैल्यू, अगर इन दोनों में डिफरेंस हुआ तो वही क्या कहलाता है, एरर सिग्नल। उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, एरर सिग्नल बोलते हैं। और ये एरर सिग्नल कहां जाएगा वापस, एरर सिग्नल कहां चले जाएगा, एरर सिग्नल, एरर सिग्नल कहां चले जाएगा, पावर कन्वर्टर सर्किट पे चले जाएगा एरर सिग्नल, ठीक है। और एरर सिग्नल जाने के बाद पावर कन्वर्टर सर्किट वापस से अपने इनपुट और आउटपुट को एडजस्ट करेगा और वापस से लोड को देगा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा एक पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का सर्किटरी है। तो इसमें जो लोड था वो सपोज करो, अब मैं एग्जांपल से चालू करता हूं, है ना, एक एग्जांपल समझाता हूं। लेट अस सपोज जो एग्जांपल ले रहा हूं वो अलग कलर से ले लेता हूं ताकि आपको समझ में आसानी से आएगा। तो ये जो अलग कलर ले रहा हूं ना, इस कलर से आपको अब समझाऊंगा पूरा पूरा एग्जाम्पल। लेट अस सपोज एक एग्जाम्पल लेता हूं कि यहां पर इंडक्शन मोटर है। थोड़ी देर के लिए क्या ले लूं मैं, इंडक्शन मोटर ले लूं, ठीक है। और इस इंडक्शन मोटर का क्या करना है, मुझे स्पीड कंट्रोल करना है। क्या करना है, स्पीड कंट्रोल। कितना स्पीड होना चाहिए इस इंडक्शन मोटर का, यहां पे जो लोड है वो इंडक्शन मोटर है और मैंने पहले से रेफरेंस वैल्यू फिक्स कर दी है कि मुझे 1500 आरपीएम चाहिए। कितनी रेफरेंस वैल्यू कर दी मैंने, 1500 आरपीएम पे आपको इंडक्शन मोटर को चलाना है। अब आपने क्या किया, इनपुट देना स्टार्ट करा। इनपुट देना स्टार्ट करा तो इनपुट क्या होगा, एसी होगा, क्योंकि इंडक्शन मोटर है, एसी बेस्ड मोटर है, ठीक है, एसी बेस्ड मोटर है। तो एसी दिया तो वोल्टेज, करंट, फ्रीक्वेंसी सारे के सारे क्या है हमारे, एसी है, ठीक है, सारे के सारे क्या है हमारे, एसी। अब देखिए यहां पे वोल्टेज, करंट, फ्रीक्वेंसी दिया और यहां पर हम ये बोल सकते हैं कि V by F ratio control लगाया हम लोगों ने, V by F मतलब कि V by F ratio का कंट्रोल आप लोग जब मशीन पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी को इस तरीके से हमें चेंज करना है कि अपना वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी का जो रेशो रहे वो कांस्टेंट रहे। V by F ratio should be maintain, मतलब वोल्टेज भी चेंज होगा, फ्रीक्वेंसी भी चेंज होगा, बट इस तरीके से चेंज हुए कि उन दोनों का जो रेशो रहे वो कांस्टेंट रहे। वो हम लोगों ने वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी को चेंज किया। तो अब हमें थोड़ी देर के लिए यहाँ एग्जाम्पल में समझाता हूँ कि रेफरेंस वैल्यू कितनी है, 1500 आरपीएम। अब मान लीजिए कि यहां पर ये 1470 आरपीएम ही मिला हमें, ठीक है, स्पीड कंट्रोल किया तो कितना मिला हमें, 1470 आरपीएम। ये 1470 आरपीएम को फीडबैक पास से कंट्रोल सर्किट ने क्या किया, सेंस किया कि रेफरेंस 1500 आरपीएम होना चाहिए, आपकी जो मोटर है उसकी स्पीड कितनी होना चाहिए, 1500 आरपीएम होना चाहिए, बट है कितनी, 1470 आरपीएम। मतलब कहीं ना कहीं हमें स्पीड क्या करनी है, बढ़ानी है, कम करनी है, बढ़ानी है क्योंकि 1500 से कमी है ना, ज्यादा हो जाता तो कम करते, कम है तो बढ़ाना है। अब स्पीड बढ़ाना है हमें तो वापस से एरर सिग्नल गया, इन दोनों का कंपैरिजन हुआ फीडबैक लूप से, एरर सिग्नल गया, इसने वापस से वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी को इस तरीके से एडजस्ट किया कि वापस से इसका जो हमारा ये है जो स्पीड है वापस से वो 1500 आरपीएम पे पहुंच गई। जैसे ही 1500 आरपीएम पे पहुंच गई तो एरर सिग्नल क्या हो गया, जीरो हो गया। तो इस तरीके से पूरा पूरा एप्लीकेशन वर्क करता है। तो इसमें सबसे ज्यादा रोल जिसका है वो पावर कन्वर्टर सर्किट का है, ठीक है। जैसे कंट्रोल सर्किट का भी रोल है, बट पावर कन्वर्टर सर्किट का खासा रोल है, क्योंकि असल में ये इनपुट जो आपका गिवन इनपुट है उसको कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कन्वर्ट कर रहा है। That is a converter, power converter circuit. इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। एक और एग्जांपल बताता हूं। मान लीजिए मोबाइल चार्ज करना है थोड़ी देर के लिए, मोबाइल चार्ज करना है तो अब मोबाइल दो तरीके से चार्ज हो सकता है, या तो वोल्टेज लेवल कांस्टेंट हो जाए और करंट वेरिएबल हो, है ना, करंट वेरिएबल हो। आजकल आपके आ, वो चल रहे होंगे आपके जो चार्जर, फास्ट चार्जर, नाम सुना होगा आपने, फास्ट चार्जिंग जल्दी से चार्ज कर देते। तो फास्ट चार्जिंग में क्या होता है, करंट सबसे ज्यादा, मतलब करंट का वेरिएशन ज्यादा होता है, आपका वोल्टेज कांस्टेंट होता है। तो हम ये समझ सकते हैं कि दो तरीके के चार्जर होते हैं, एक में वोल्टेज कांस्टेंट होता है, पांच वोल्ट और नौ वोल्ट फिक्स कर देते हैं और करंट को वेरिएबल बना देते हैं। एक चार्जर ऐसा होता है जिसमें वोल्टेज सॉरी करंट फिक्स होता है और वोल्टेज वेरी करता है, ठीक है। तो दोनों तरीके के, voltage constant, current variable, current constant, voltage variable, दोनों तरह के चार्जर पॉसिबल है। तो मान लीजिए हम लोग एक एग्जांपल ले लेते हैं कि हमारा जब लोड है, अब जो अब जो लोड है वो कुछ इस तरीके से है कि यहाँ पे बैटरी चार्जर है, बैटरी चार्जर, बैटरी चार्जर है और उससे कुछ ना कुछ लेवल का करंट चाहिए, वोल्टेज लेवल या जो भी करंट, वोल्टेज की बात करें तो वोल्टेज को कन्वर्ट करेंगे तो वोल्टेज का वेरिएशन इसमें गया, बैटरी की चार्ज जो रेफरेंस वोल्टेज था हमारा, मान लीजिए यहाँ पे अब रेफरेंस वोल्टेज 5 वोल्ट रहेगा, वो 5 वोल्ट है कि नहीं है, तो इन दोनों को चेक करेगा तो वापस एरर सिग्नल जाएगा, पावर कन्वर्टर वापस से इनपुट और आउटपुट को मैच करेगा इस तरीके से कि ये जो एरर हो वो जल्दी से खत्म हो जाए। तो इस तरीके से आपका चार्जर भी क्या होगा, अच्छे से इफिशिएंट वर्क करेगा। तो इसीलिए टेक्नोलॉजी के इम्प्रूवमेंट की वजह से ही हम लोग आज की तारीख में जो चार्जर, पुराने चार्जर कैसे होते थे कि हमारे हमें कम से कम दो, एक दो घंटे तीन घंटे लगाना पड़ता था मोबाइल, तब जाके फुल चार्ज हो जाता था। बट अब जो फास्ट चार्जर होते हैं जिसका साइज भी थोड़ा सा बड़ा होता है, है ना, उसके अंदर की सर्क्यूटरी थोड़ी बड़ी होगी तो साइज भी थोड़ा सा बड़ा होता है, और वो चार्जर हमारा आधे घंटे 45 मिनट में आपका मोबाइल फुल चार्ज कर देता है। कुछ कुछ तो टेक्नोलॉजी ऐसी आ गई है कि अभी जो, जो ओप्पो, वीवो इस तरह के मोबाइल में भी आजकल फास्ट चार्जिंग की फैसिलिटी ऐसी है कि 15-20 मिनट में आपका मोबाइल फुल चार्ज हो जाता है, ठीक है। तो ये उसी की देन है पूरी की पूरी पावर सर्क्यूटरी की, ठीक है, समझ में आया। तो ये लोड हमारा असल में एप्लीकेशन होता है, पावर कन्वर्टर मेन चीज होती है और कंट्रोल सर्किट यहाँ पे फीडबैक का काम करता है, ठीक है, कि रेफरेंस वैल्यू जो भी आपका लोड का जो आइडियल या रेफरेंस पॉइंट है उसको मैच करने की कोशिश करता रहता है। अब ये जो पावर कन्वर्टर सर्किट है ये चार कैटेगरी में क्लासिफाई करें हम लोगों ने। इस पावर कन्वर्टर सर्किट को चार कैटेगरी में क्लासिफाई करे हैं और यहीं से अब आपको बातें समझ में आने लगी होगी। बेस्ड ऑन इनपुट, ये पावर कन्वर्टर सर्किट का इनपुट है और ये क्या है आपका आउटपुट है। तो बेस्ड ऑन इनपुट और output of power converter circuit we classified four category, four category में क्लासिफाइड किया, जिसको वन बाय वन अब मैं आपको समझाने वाला हूं। देन उसको समझाने के बाद फिर सिलेबस हम लोग लिखेंगे।